नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है target with Goswami YouTube channel में। HARYANA CURRENT AFFAIRS जनवरी 2021 हमने स्टार्ट किया था। इसके दो लेक्चर अभी तक हम कंप्लीट कर चुके हैं, तो वो वीडियोज़ आपने नहीं देखे हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया जाएगा, वो वीडियो सबसे पहले आपको देखनी है। बहुत ही उम्दा तरीके से, बहुत ही बेहतरीन तरीके से जो है कंटेंट बनाया गया है इमेजेस के माध्यम से, ताकि आपके माइंड में वो छाप छोड़े, वो क्वेश्चन आपके माइंड में अच्छे से आपको प्रिपेयर हो जाए। वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक आप ज़रूर कर दीजिए और कमेंट जो है कमेंट भी आप इसके साथ साथ ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना किसी टाइम वेस्ट करते हुए। <coughs> पीडीएफ फाइल है वो सारे टेलीग्राम पे आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएँगे, तो आप टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहाँ से उसको ज्वाइन कर लें। फर्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का कौन सा जिला सैनिक परिवारों की संख्या के मामले में पहले नंबर पर है? देखिए, आप सब जानते हैं कि शहीदों का शहर किसको कहते हैं? झज्जर को कहते हैं। लेकिन सैनिक परिवारों की जो संख्या है वो सबसे ज़्यादा भिवानी के अंदर है। कहाँ पर है? भिवानी के अंदर। भिवानी 1972 में बना था। कब बना था? 1972 में। क्षेत्रफल के अनुसार सबसे बड़ा जिला होता था, लेकिन चरखी दादरी जब अलग हुआ 4 दिसंबर 2016 को, तो ये जो है तीसरे नंबर पर आ गया, क्योंकि सबसे बड़ा फिर कौन हो गया? जो है सिरसा जिला हो गया। बयालीस सौ सतहत्तर वर्ग किलोमीटर एरिया है सिरसा का, ठीक है। तो अब सबसे ज़्यादा भिवानी में है क्या जो है सैनिकों के परिवार, उसके बाद दादरी का नंबर आता है। तो अब यहाँ पे कुछ क्वेश्चन आपको समझने वाले हैं कि जो 16 दिसंबर को हम विजय दिवस मनाते हैं, जो पाकिस्तान के साथ हमारी जो जीत के जश्न के जो 50 साल पूरे हुए, तो उस दिन जो स्वर्णिम विजय ज्योति जो, जो है हर विभाग जो लेके जाते हैं ना, स्वर्णिम <clears throat> ज्योति होती है वो विजय ज्योति, तो उसको जो है 16 दिसंबर 2021 तक देश के विभिन्न भागों में उसको जो है घुमाया जाएगा, जहाँ जहाँ सैनिक हमारे शहीद हुए थे, तो उसको वहाँ दादरी में लाया गया था पहले। तो समझ आ गया आपको, ठीक है। एक मतलब जब 2021 16 दिसंबर आएगा विजय दिवस, तब तक इसको जो है विभिन्न स्थानों पे ले जाया जाएगा। याद रहेगा, सबसे ज़्यादा सैनिक परिवार भिवानी के अंदर है, ठीक है। भिवानी कब बना? 1972 में बना था। कब बना था? 1972 में। चलिए, P M F B Y की तर्ज पर अब हरियाणा में किस योजना को शुरू किया गया है? तो देखिए, मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना शुरू की गई है। आप देख पा रहे हैं, <clears throat> जूम कर देता हूँ मैं। देखिए, गुड गवर्नेंस डे कब मनाते हैं? 25 दिसंबर 2020। तो इस दिन जो है मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना किसानों को क्या-क्या लाभ देगी ये योजना। इसमें सब्जियों पर तीस हज़ार एकड़ और इसके लिए, फलों के ऊपर चालीस हज़ार एकड़ का जो बीमा होता है इसमें। अब मैं बताता हूँ इसमें क्या चीज़ें हैं। <clears throat> इसमें क्या है, टोटल 20 फसलों को इसमें शामिल किया गया है। कितनी फसलों को? 20 को, जिसमें 14 सब्जी की फसलें, आलू है, मटर है, गाजर है, बैंगन है, हरी मिर्च है, गोभी है, ठीक है, ये सारी सब्जियां हैं। 14 सब्जियां हैं, 2 मसाले हैं, 4 फ्रूट हैं, ठीक है, तो वो इसमें शामिल किए गए हैं। इसमें क्या होता है बागवानी योजना के अंतर्गत कि आपको जो है ए, कुछ पाँच परसेंट राशि है वो जमा करवानी होती है पहले बीमे से की जो राशि होती है। लेकिन इस योजना के तहत यदि मुख्यमंत्री बागवानी योजना अब टू पॉइंट फाइव परसेंट, ढाई परसेंट ही राशि है वो इसमें जमा करवानी पड़ेगी, ठीक है। तो मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना समझ आ गया आपको। चलिए आगे बढ़ता हूँ मैं। फसलें पूछ ले तो आप बता देना, इसमें बीस फसल हैं टोटल। कितनी है? बीस फसल। हरियाणा में अब घर बैठे किसका लाइसेंस पहुंचाने की सुविधा की गई है? देखिए सरल पोर्टल है जो, उस पर उचित मूल्य की जितनी भी दुकानें हैं उनके लाइसेंस जारी करने की ऑनलाइन शुरुआत की गई है। तो दुकान या शॉप इंग्लिश में बोले तो, तो घर बैठे इसका लाइसेंस पहुंचाने की सुविधा सरकार के द्वारा की गई है। हरियाणा के किस जिले में सिंगल पिलर पर एलिवेटेड रेलवे ट्रैक बनाया जाएगा? सिंगल पिलर पर, एलिवेटेड होता है ऊपरगामी, ठीक है। तो ये धर्मनगरी 225 करोड़ की लागत से जो है पिलर पर एलिवेटेड रेलवे ट्रैक बनेगा। कहाँ पर? कुरुक्षेत्र में। धर्मनगरी का नाम आ गया तो आप समझ गए कुरुक्षेत्र, जहाँ जो है कौन सा युद्ध हुआ था? महाभारत का नौ सौ नौ सौ पचास ईस्वी पूर्व जो युद्ध हुआ, जो कितने दिन चला था? अठारह दिन, जिसमें पांडवों की विजय हुई थी, ठीक है। तो कुरुक्षेत्र समझ आ गया। चलिए आगे बढ़ें। हरियाणा में बिजली उपभोक्ताओं की सुविधा के लिए किस सेवा को शुरू किया गया है? तो मिस्ड कॉल अलर्ट सर्विस को शुरुआत की गई है। देखिए मैं जूम कर देता हूँ। बिजली बिल जमा कराना हो आसान, ठीक है। ये देखिए उत्तर भारत बिजली वितरण निगम उपभोक्ताओं के लिए ये सत-, सत्तर आठ सौ सत्तर उन्नीस छः सौ छत्तीस, और इसी तरह दक्षिण हरियाणा बिजली वालों के लिए सत्तर आठ सौ इक्यासी जीरो बाईस सौ। तो ये नंबर है, मिस्ड कॉल लेकर आप ऑनलाइन कर सकेंगे बिजली का भुगतान, ये सारी चीज़ें। तो मिस कॉल अलर्ट सर्विस जो है ऐप की शुरुआत की गई है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा के कितने मॉडल संस्कृत स्कूलों को सीबीएसई की मान्यता मिली है? तो ये मिल गई अभी 125 को, टोटल 131 को देनी है, ठीक है। तो कितने 11 अभी पेंडिंग है, उनको अभी मिली नहीं है, ठीक है, उनको दी जाएगी। सीबीएसई की तरफ से इसमें मीडियम हिंदी इंग्लिश दोनों का अलग-अलग सेक्शन बनाया जाएगा। अच्छे तरीके से उनको जो है डेवलप <clears throat> डिजिटल माध्यम से सब चीज़ों से उनको पढ़ाया जाएगा। एनडीए, आईआईटी, नीट सब की उनमें जो है प्रिपरेशन भी करवाई जाएगी। खेल की रुचि है तो उनके लिए चाहे बॉक्सिंग की बात करें, लॉन टेनिस की बात करें, उन सभी का अलग-अलग जो है सिस्टम बनाया जाएगा।
किस स्कूल को हरियाणा का प्रथम आईएसओ प्रमाणित विद्यालय का दर्जा मिला है? तो ये हरपाल आर्य हदौड़ी स्कूल। देखिए इसके काकड़ोली हुक्मी गांव है एक चरखी दादरी में, और वहाँ जो कन्या प्राथमिक विद्यालय है वहाँ पर जो ये <clears throat> टीचर हरपाल आर्य हदौड़ी, इन्हीं के नाम पर जैसे मैंने लिख दिया हरपाल आर्य हदौड़ी स्कूल, तो इनको जो इंटरनेशनल जो, अ, आईएसओ का जो है प्रमाणित विद्यालय का इसको दर्जा मिला है। कहाँ पर पड़ता है ये? चरखी दादरी के अंदर। जो ये हरपाल आर्य भदौड़ी हैं ये बोल हिंदुस्तान के मतलब वो भी हैं, फाउंडर भी मानो आप, और ये सामाजिक कार्यकर्ता भी है, बहुत सामाजिक संगठनों से जुड़े हुए व्यक्ति हैं। चलिए, हाल ही में हरियाणा सरकार श्रमिकों को कितनी राशि प्रदान कर रही है? देखिए श्रमिकों के लिए हरियाणा सरकार, जूम करके दिखा रहा हूँ आपको। देखिए बेटी की शादी के लिए इक्यावन हजार कन्यादान राशि, मकान की खरीद के लिए जो निर्माण हेतु दो लाख, और मुख्यमंत्री सामाजिक सुरक्षा योजना के तहत श्रमिक की मृत्यु पर उत्तराधिकारी की सहायता के लिए पाँच लाख। तो ये तीन है, पाँच लाख मृत्यु के बाद, दो लाख मकान बनाने के लिए, इक्यावन हजार कन्यादान के लिए। तो तीन राशि इसमें मैंने लिख दी है, समझ लेना आप। हरियाणा के किस जिले में कोरोना वैक्सीन के लिए एक राज्य राष्ट्रीय स्तर का सेंटर बनाया गया है? देखिए उत्तर भारत की हम बात करें तो सबसे पहले दिल्ली में बनाया गया, उसके बाद करनाल में, ठीक है। इन उत्तर भारत में यही दो बड़े हैं, यहीं से अलग-अलग स्टेट या क्षेत्रों में सप्लाई की जाएगी। हालांकि छोटे जो स्टोर हैं वो हर डिस्ट्रिक्ट में बनाए जाएंगे, ठीक है। और ये सिस्टम जो अपना वैक्सीन लगाने वाला कब से स्टार्ट हुआ? सोलह जनवरी से हरियाणा के अंदर, ठीक है। <coughs> आगे बढ़ते हैं, हरियाणा के किस जिले में, किस जिले की सरोज बाला को प्रदेश में कोरोना का पहला टीका लगाया गया है? तो ये सरोज बाला सफाई कर्मचारी हैं पंचकूला से, <coughs> इनको पहला टीका लगाया गया। उसके बाद हम बात करें सरोज बाला के बाद है जो एडिशनल डायरेक्टर जनरल है वीणा सिंह, उनको उसके बाद लगाया गया। बाद में जो जो अधिकारी हैं उनको लगाया गया था। तो पहला ये सफाई कर्मचारी सरोज बाला को लगाया गया। पंचकूला आप सब जानते हैं, पंचकूला उन्नीस सौ पचानवे में बना और <clears throat> आठ सौ अट्ठानवे वर्ग किलोमीटर एरिया में ये फैला हुआ है। पंचकूला के कालका से जो है घग्गर नदी प्रवेश करती है, कालका का नाम कालकूट है। तो बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी, पिंजौर, पंचकूला, पिंजौर में यादवेंद्र गार्डन में आम मेला का आयोजन भी होता है, ये मैंगो फेस्टिवल का भी। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जो G S T P V app का प्रोटोकॉल लॉन्च किया है वो किसने किया है? तो ये डिप्टी सीएम जो छठे नंबर के डिप्टी सीएम है दुष्यंत चौटाला, उन्होंने लॉन्च किया है। किस लिए किया है? जो आबकारी कराधन विभाग है उनकी जो <clears throat> देखरेख के लिए, उसके लिए जो है ये, अ, प्रोटोकॉल लॉन्च, अ, प्रो, अ, प्रोटोटाइप जो है G S T P V app launch किया है। आबकारी कराधान का मंत्रालय भी टोटल ग्यारह विभाग हैं डिप्टी सीएम के पास, ठीक है।
पहले डिप्टी सीएम कौन थे? आप कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताएंगे, मैं बहुत बार बता चुका हूं आपको ये बात। किस जिले में हरियाणा के पहले जेल रेडियो स्टेशन की शुरुआत की गई है? देखिए जेल के अंदर जो है रेडियो, जो रेडियो स्टेशन बनाए गए हैं, फरमाइश के ऊपर गाने आप जो जेल में जो बंदी हैं वो सुन सकते हैं, अपनी फरमाइश लिख के दे सकते हैं। तो वही परफॉर्मेंस भी वही जेल के अंदर जो क्रिमिनल जो भी हैं वही जो है ए, सुनाएंगे, ठीक है। तो ये पानीपत से स्टार्ट हुई। पानीपत में लगभग 940 लोग जो हैं जेल में बंद हैं और पूरे हरियाणा में बात करूँ तो मैं 18,000 कैदी, ठीक है। तो कहाँ से शुरुआत हुई? पानीपत से। पानीपत को जो हम बुनकरों का शहर कहते हैं। 1 नवंबर उन्नीस सौ नवासी को बना ये, लगभग बारह सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर एरिया में फैला हुआ है। हरियाणा सरस्वती हेरिटेज डेवलपमेंट द्वारा कब आदि बद्री और पेहोवा में 3 दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सरस्वती महोत्सव 2021 का आयोजन किया जाएगा? तो यह आयोजन 3 दिन का होगा, ठीक है, 3 डेज का, त्रिदिवसीय है, 14 फरवरी से 16 फरवरी को। 14 फरवरी को आदि बद्री में आरती की जाएगी और उसके बाद जो है 16 फरवरी को हम बात करें तो ये पेहोवा के अंदर रात्रि में आरती का आयोजन होगा। लगभग 16 जो <clears throat> इसके अंदर 16 देशों के जो प्रतिनिधि हैं वो इसमें भाग लेंगे और 15 तारीख को जो एक इंटरनेशनल लेवल की जो संगोष्ठी होगी उसमें मुख्यमंत्री शिरकत करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन हम बात करें, <clears throat> हरियाणा के किस जिले की पिंकी रानी देश की पहली सबसे कम उम्र की प्रोफेशनल ट्रैक्टर ड्राइवर, ड्राइवर बनी है? तो ये हिसार से, हिसार में ढंडूर गांव है, वहाँ की है 19 वर्षीय लड़की। इसने जो हिसार के अंदर एग्रीकल्चर जो इंस्टीट्यूट है वहीं से, अ, ट्रेनिंग वगैरह ली है और ये 19 वर्ष की जो है पहली प्रोफेशनल ट्रैक्टर ड्राइवर बन गई है। हरियाणा के हम बात करें नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग को 30वें राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2020 में कौन सा पुरस्कार मिला है? तो ये दूसरा पुरस्कार इनको दिया गया है। अब यह फोटो में देख पा रहे हैं ये हरेड़ा क्या है, तो ये क्या है, हरियाणा रे-, जो रिन्यूएबल एनर्जी डेवलपमेंट एजेंसी है, ठीक है। <clears throat> हरियाणा के किस जिले में बायोमास जो प्लांट है बनाया जाएगा? तो ये कैथल के अंदर बनाया जाएगा। कैथल जिसको कपिस्थल कहते हैं, कैथल जिले के कांगथली गांव में बिजली का बायोगैस प्ला-, जो बायोमास प्लांट बनाया जाएगा। इस प्लांट के अंदर जो है केवल और केवल पराली का यूज किया जाएगा और उसी पराली से जो है इसमें बिजली उत्पन्न की जाएगी। आने वाले टाइम में ये जो प्लांट है इसकी जो कैपेसिटी की जो बताई गई है वो 18 मेगावाट बताई गई है बिजली प्रोडक्शन की। ये लगभग सुचारू रूप से जो है 2022 मार्च 2022 तक ये चल पड़ेगा, सुचारू रूप से इसमें जो है बिजली का प्रोडक्शन होने लग जाएगा, ठीक है। <clears throat> हाल ही में हरियाणा में कौन सा विभाग नवगठित हुआ है? तो ये विदेश सहयोग विभाग गठित हुआ है। इसके अंदर क्या है, कनेक्टिविटी बनी रहेगी उनसे, और जो जितने भी प्रवासी हरियाणवी हैं उनके साथ अटैचमेंट होगी, अच्छा मतलब उनके साथ अटैच होगा तो यहाँ पर जो है लोग इन्वेस्ट करेंगे। इस तरीके से इस विभाग को बनाया गया है। हरियाणा के किस जिले में स्थित श्यामसर तालाब को पर्यटन स्थल के रूप में विकसित किया गया है? तो श्यामसर तालाब है चरखी दादरी में। चरखी दादरी आप सब जानते हैं 4 दिसंबर 2016 को भिवानी जिले से अलग होकर बना है चरखी दादरी। चरखी दादरी अलग अलग हैं दोनों। तो हम बात करें, कहते हैं दादरी जो है दादर झील के कारण इसका नाम पड़ा, कुछ लोग ऐसे मानते हैं। तो यहाँ पर क्या है, ये श्यामसर तालाब है, ये शहर के बीचों बीच है और इसके चारों तरफ एक ट्रैक भी है जहाँ लोग घूम सकें। तो उसको अच्छे तरीके से जो है, जब 2016 में रैली करने गए थे तो उन्होंने इसकी डिमांड की थी मुख्यमंत्री से, तो इसको एक अच्छे तरीके से इसको डेवलप किया जाएगा तो कि पर्यटन को भी बढ़ावा मिल सके। चार ट्रैक के चारों तरफ हैं, लाइटिंग वगैरह भी होंगी और सारी चीज़ें इसमें की जाएंगी। हरियाणा, हाल ही में हरियाणा के कितने गांव में हरियाल हरियाली लाने के लिए पौधारोपण अभियान की योजना बनाई गई है? तो ये पैंसठ सौ गाँव में इसकी योजना बनाई गई है। हमारा अंतिम क्वेश्चन है, हरियाणा में अब कितने साल तक रहने वालों का भी डोमिसाइल बनाया जाएगा? तो जो पाँच साल से रह रहे हैं, पाँच साल तक हरियाणा में रहने वालों का भी डोमिसाइल बनेगा, ऐसा मुख्यमंत्री ने घोषणा की है। क्लियर है, <clears throat> समझ आ गया? तो ये हमारा तीसरा लेक्चर था, बहुत ही इंपॉर्टेंट, और पीडीएफ्स मैं आपको लगातार प्रोवाइड करवा ही रहा हूँ। At the rate Goswami sir के ऊपर आप जो है पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल पे लिंक डिस्क्रिप्शन में है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें, देखिए मैं इतना एफर्ट कर रहा हूँ तो इतना तो आप ज़रूर करें, और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि वीडियो जो ये जो पैटर्न है इस प्रकार से वो आपको कैसा लग रहा है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, thank you.